हेलो, आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं Jamia Millia Islamia के क्लास नाइन्थ के एंट्रेंस टेस्ट के syllabus के बारे में बात करने जा रहे हैं, सेशन 2022-23। बात करने वाले हैं कि 2022 का जो एंट्रेंस टेस्ट का syllabus रहने वाला है वो क्या एंट्रेंस टेस्ट का syllabus रहने वाला है, प्रिपरेशन आपको कैसे करनी है, कौन सी बुक परचेज करनी है, क्या एंट्रेंस टेस्ट में नेगेटिव मार्किंग है या नहीं है, Entrance Question Paper के बारे में। तो एक एक करके जो है हम इसमें सारी चीज़ें डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए आइए बात करते हैं एंट्रेंस टेस्ट का syllabus. सबसे पहले अगर हम बात करें एंट्रेंस टेस्ट के syllabus में, तो आपको यहाँ पे जो एंट्रेंस टेस्ट का syllabus है वो 4 पार्ट्स में डिवाइडेड है। कितने पार्ट में डिवाइडेड है? 4 पार्ट्स में, जिसमें इंग्लिश से आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे 25, मैथ से 30 क्वेश्चन, साइंस से 25 क्वेश्चन और सोशल साइंस से जो आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे 20 क्वेश्चन। और टोटल जो आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाने हैं वो पूछे जाने हैं 100 एमसीक्यू क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछे जाने हैं। पहली चीज़ आपको ये क्लियर हो गई होगी। अब बात करते हैं अभी डिटेल में syllabus के बारे में और बुक्स के बारे में और क्वेश्चन पेपर के बारे में बात करते हैं। सबसे पहली चीज़ जो आपको पता होना चाहिए, क्या एंट्रेंस टेस्ट में नेगेटिव मार्किंग है या नहीं है, ये सबसे ज़्यादा बच्चों को डाउट आता है। तो एंट्रेंस टेस्ट के जो आपके syllabus में वो नेगेटिव मार्किंग नहीं है, आपको ध्यान रखना है। अपना एंट्रेंस टेस्ट का syllabus देखना है, प्रोस्पेक्टस में आपको इंस्ट्रक्शन दिख जाएंगी और इंस्ट्रक्शन में आप देख पाएंगे कि नेगेटिव मार्किंग नहीं है। और Entrance Question Paper में भी लिखा होता है कि आपके एंट्रेंस टेस्ट में नेगेटिव मार्किंग नहीं है। अब आप बात आती है कि जो क्लास नाइन्थ का आप एंट्रेंस टेस्ट देने जा रहे हैं तो आपको कौन सी बुक से पढ़ना है, इंग्लिश कहाँ से पढ़नी है, मैथ्स कहाँ से पढ़नी है, साइंस, सोशल साइंस। तो ये जो सारा आपका syllabus है वो syllabus है क्लास एट्थ का और एनसीईआरटी syllabus. आपको ध्यान रखना है सारे के सारे टॉपिक्स आपको एनसीईआरटी से पढ़ने हैं। अब बात आती है कौन-कौन से टॉपिक्स आपको पढ़ने हैं, तो चलिए इसी प्रोस्पेक्टस में मैं आपको दिखाता हूँ। इसका पीडीएफ टेलीग्राम अपलोड है तो आप वहां से देख सकते हैं। चलिए मैं आपको इसमें बता भी देता हूँ। अब बात आती है क्या syllabus को चेंज होता है। syllabus देखिए अगर चेंज हुआ है, जैसे अगर हम बात करें सेशन 2020 में जो 2021 का एंट्रेंस टेस्ट हुआ था, और सीबीएसई को आपको पता है कि जो 2020-21 जो सेशन था उसमें आपको पता है कि जो पेपर का जो syllabus था, एंट्रेंस टेस्ट का syllabus जो है कुछ में चेंजेस क्यों हुए थे। अब जैसे कि क्लास टेंथ का मान लीजिए syllabus रिड्यूस कर दिया, नाइन्थ का syllabus रिड्यूस कर दिया, इलेवेंथ का syllabus रिड्यूस कर दिया। तो अगर किसी भी चीज़ का एंट्रेंस टेस्ट का syllabus रिड्यूस होता है तो वो रिड्यूस syllabus के अकॉर्डिंग ही आएगा।
तो ये आपको ध्यान रखना है, आपको सिर्फ और सिर्फ एनसीईआरटी syllabus ही पढ़ना है और जो कि प्रोस्पेक्टस में आपको सारी चीज़ें बताई हुई है। तो चलिए बात करते हैं आपको syllabus कैसे चीज़ें चेक करनी है और कैसे आपको पढ़ना है, ठीक है। तो ये रहा हमारा क्लास नाइन्थ का एंट्रेंस टेस्ट का syllabus. अब बात आती है इंग्लिश। इंग्लिश में आपको क्या-क्या पढ़ना है, ये सारे टॉपिक्स आपको इंग्लिश में पढ़ने हैं। आर्टिकल्स पढ़ने हैं, prepositions, kind of sentence, antonym, synonyms, direct indirect speech, active passive voice और अनसीन पैसेज। तो इंग्लिश में जो है आपको ये सारे टॉपिक्स कवर करने हैं और आपको ये टॉपिक्स अच्छे से कवर करने हैं क्लास एट्थ की बुक से। अब उसके बाद बात आती है कि क्लास साइंस का, का क्या क्या पढ़ना है। यहाँ पे ये सारे टॉपिक्स दे रखे हैं। अब ये सारे टॉपिक्स के नाम आपको आपकी एनसीईआरटी बुक में मिल जाएंगे, हर चैप्टर आपको मिल जाएगा। अब चैप्टर को आपको क्या करना है, डिटेल में पढ़ना है। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, आपको सारी चीज़ जो है एनसीईआरटी से ही पढ़नी है। ऐसा नहीं है आप एनसीईआरटी छोड़ दें और खाली वैसे बुक परचेस कर लें। अभी हम बुक के बारे में बात करते हैं तो ये देख सकते हैं कितने सारे इसमें जो है चैप्टर्स हैं साइंस के, crop production and management, micro organism, synthetics fibre and plant, coal and petroleum. तो इस तरीके से आप ये सारे टॉपिक्स जो है देख पाएंगे। ऐसे ही आप देखिए मैथमेटिक्स में आपको क्या-क्या पढ़ना है, rational number, linear equation in one variable, understanding quadrature, data handling, cubes and cube roots, comparing quantity, mensuration, exponent and power. तो ये सारे टॉपिक्स आपको जो है पढ़ने हैं। उसके बाद सोशल साइंस में आपको देखिए हिस्ट्री में ये सारा पढ़ना है आपको, जियो पढ़नी है, सिविक्स पढ़नी है आपको। तो ये सारा syllabus आपको जो है क्लास नाइन्थ के एंट्रेंस टेस्ट के लिए पढ़ना है। चलिए अब बात करते हैं, सबसे पहले पॉइंट नंबर वन आपको क्या पढ़ना है, एनसीईआरटी। ये चीज़ आपको सबसे पहले चीज़ करनी है। और आप क्लास नाइन्थ का एंट्रेंस टेस्ट देने की सोच रहे हैं तो सबसे पहले आपको क्या कर लेना है, entrance question paper previous year के चैनल पे अपलोड है तो वो आप देख सकते हैं, ताकि आपको पता चल जाए क्वेश्चन जो पेपर का लेवल है वो क्या रहता है। ऐसा नहीं है कि क्वेश्चन पेपर का लेवल जो है बहुत मुश्किल रहता है। क्वेश्चन पेपर के बारे में अगर हम बात करें तो क्वेश्चन पेपर जो होता है वो काफ़ी बेसिक्स जो है आपसे एग्जाम में पूछा जाता है। तो क्वेश्चन पेपर की अगर हम बात करें तो वो जो होता है बेसिक्स आपसे एग्जाम में पूछा जाता है। पर आपने अगर एनसीईआरटी अच्छे से पढ़ी है तभी आप वो क्वेश्चन पेपर कर पाएंगे, ये आपको ध्यान रखना है। अगर आपने मान लीजिए एनसीईआरटी को अच्छे से नहीं कवर किया और आप सोचें कि क्वेश्चंस कर पाएंगे तो बहुत चांसेस कम है। तो सबसे पहली चीज़ आपको ध्यान रखना है कि आपको एनसीईआरटी को अच्छे से कवर करना है। क्लास एट्थ की आपके पास एनसीईआरटी होनी चाहिए, अगर नहीं है आपके पास तो आप उसको जो है परचेस कर लीजिएगा, एनसीईआरटी से कीजिएगा।
और Entrance Question Paper के बारे में मैंने आपको बताया, सबसे पहले आपको वही करना है। थर्ड नंबर, जब आप इतना कर लेंगे, आपने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर कर लिया और एनसीईआरटी से आपने सारे टॉपिक्स कर लिए, आप जो है एक बुक परचेज कर लीजिएगा। शफीक गाइड आती है और कॉन्सेप्टम, इसमें से कोई सी भी आप एक बुक परचेज कर सकते हैं। अगर आप दोनों बुक परचेज कर सकते हैं तो आप दोनों बुक परचेज कर लीजिए, अदरवाइज़ आप एक बुक ज़रूर परचेज कर लीजिएगा। अब क्यों परचेज़ करनी है, जिससे आप थोड़े से थोड़े एमसीक्यू क्वेश्चन प्रैक्टिस कर पाएँ। syllabus के बारे में भी आपको उसमें मिल जाएगा, टॉपिक्स भी आपको उसमें मिल जाएंगे, पर टॉपिक्स आपको मैं यही कहूँगा कि आप एनसीईआरटी से कीजिए, एमसीक्यू क्वेश्चन प्रैक्टिस वहाँ से कीजिए, पास्ट ईयर क्वेश्चन पेपर कीजिए, बस इतना आपके लिए जो है सफिशिएंट होगा। ये चीज़ अब आप कर लेंगे, Entrance Question Paper आपने देख लिया, सारी चीज़ें आपने कर लिया, शफीक गाइड भी कर ली, कॉन्सेप्टम भी कर ली, एनसीईआरटी भी कर ली, बस इतना सफिशिएंट है। लेकिन अब उसके बाद क्या-क्या करना है, जब आपने ये सारी चीज़ें कर ली, जिस दिन से आप एंट्रेंस टेस्ट की प्रिपरेशन स्टार्ट करें उसी दिन से आप नोट्स बनाना स्टार्ट कर दें। ध्यान रखना है आपको, क्योंकि लास्ट मिनट में अगर हम बात करें तो आप बुक से नहीं पढ़ सकते, नोट्स आपके काम आएंगे। तो आपको नोट्स बनाना स्टार्टिंग से ही स्टार्ट रखना है और आपको डिसाइड कर लेना है कि जो है आपको कौन सा एरिया आपका सबसे ज़्यादा स्ट्रांग है। इसमें से कम से कम आपके तीन एरिया अच्छे से स्ट्रांग होने चाहिए, तभी आप एंट्रेंस टेस्ट निकाल सकते हैं। और ये ध्यान रखना है, नेगेटिव मार्किंग है नहीं, तो आपको हंड्रेड के हंड्रेड क्वेश्चन वहाँ पर अटैम्प्ट करके आने हैं। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। अगर आप इन सब बातों का ध्यान रखेंगे, कुछ गलती नहीं करेंगे, तो आप ईजिली एंट्रेंस टेस्ट निकाल पाएंगे। आप सोचे सिर्फ जो है शफीक गाइड बुक पढ़ के चले जाएंगे, उससे एंट्रेंस टेस्ट निकल जाएगा, तो आप गलत सोच रहे हैं। आपको एक बुक से कोई फ़ायदा नहीं होने वाला। अगर आप एनसीईआरटी को अच्छे से पढ़ेंगे और आपने एनसीईआरटी को अच्छे से पढ़ लिया होगा तो आपका एंट्रेंस टेस्ट ईजिली निकल जाएगा, फिर आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली है एग्ज़ाम निकालने में। बाकी आपको जो है सारा अपडेट चैनल पे कर दिया जाएगा, वीडियोस भी अपलोड की जाएंगी ताकि आप लोगों को कोई प्रॉब्लम ना हो। ठीक है, अब इसके अलावा आपको क्लास नाइन्थ के एंट्रेंस टेस्ट को लेकर डाउट आए तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। बाकी इंस्टाग्राम, टेलीग्राम सारे Link आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे और Jamia Millia Islamia की साइट का Link भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और पीडीएफ सारे आप टेलीग्राम से डाउनलोड कर सकते हैं। Thank you.